Now we will see uh, how we can continue classroom activities safely. So uh, first of all, we have to determine if the activity is appropriate for the age and development of understanding. देखिए, जिस बच्चे को जितनी समझ है, जितनी एक्टिविटी वो कर सकता है डेवलपमेंटली, हमें पहले से प्लान करना है। क्लासरूम चूँकि क्लोज्ड स्पेस है तो यहाँ पे आप एक अच्छा कंट्रोल हो सकता है, तो बेहतर है कि आप जिस उम्र के बच्चे हैं उसी मुता एज अप्रोप्रिएट इक्विपमेंट जो है वो आप प्रोवाइड करें। Pre activity evaluation and inspection, इससे पहले कि आप एक्टिविटी शुरू करें, you have to सी कि सारी चीज़ें बिल्कुल ठीक हैं, किसी मेज़ का कील तो नहीं निकला हुआ। बाज़ औक़ात आपने देखा होगा प्लाई लगी होती है मेज़ों के इर्द गिर्द, तो कुछ किनारे उखड़े हुए होते हैं, वहाँ बच्चे का हाथ फंस सकता है, उसका कपड़ा फंस सकता है, जिससे वो गिर सकता है। तो जैसे हमने प्रीवियसली जिक्र किया कि इक्विपमेंट की मेंटेनेंस बड़ी ज़रूरी है, तो आपको उसको मेंटेन रखना है और आपने उसकी सारी सर्वेलेंस शुरू में ही कर लेनी है। Easily recognizable restrictions and boundaries. अच्छा, अब बच्चे जब कोई भी एक्टिविटी शुरू कर रहे हैं तो हमने कुछ बाउंड्रीज उनको पहले से बतानी है, ना तो वो उनकी अकल से ज़्यादा चीज़ें हों और ना हम उनको बिल्कुल इस तरह से रेस्ट्रिक्ट कर दें कि वो खेलें ही नहीं या वो कोई काम करें ही नहीं। तो करना भी उन्होंने है, सरगर्मी भी उनको दी जाएगी, लेकिन उनको बता दिया जाएगा कि ये चीज़ें तो आप कर सकते हैं पर ये आपने नहीं करनी। तो रिकग्नाइजेबल जो रेस्ट्रिक्शंस हैं उनको पता हो कि क्या चीज़ जो है वो हमने नहीं करनी, ये आपकी जिम्मेदारी है कि उनको पहले से बता दें। Then activity environmental environment quality control. अब जो सरगर्मी हमने करनी है, क्वालिटी कंट्रोल का मतलब ये है कि उससे सरगर्मी की जो स्पिरिट है वो भी ख़त्म ना हो, जो उसके अंदर प्लेजर इन्वॉल्व है, जो उसके अंदर लर्निंग इन्वॉल्व है, उसको भी हमने ख़त्म नहीं करना, लेकिन इसके साथ साथ हमने जो हैजर्ड्स हैं उनको भी कंट्रोल करना है। तो special preventive measures based on the nature of objects used in the activity will be practiced. ठीक है, हमें वो सारे काम करने हैं जो प्रिवेंटिव हैं, यानी पहले से देख लेना है कि बच्चों ने ये करना है, ये नहीं करना, सामान हमारा बिल्कुल सेफ है, जो एक्टिविटी वो करने जा रहे हैं उसमें भी उनको कोई मुश्किल पेश नहीं आएगी। यहाँ एक क्लासरूम का मंज़र आपको हमने दिखाया है, तो आप देखिए कि अगर बच्चों को आप कुछ एक्सरसाइज या एरोबिक्स करवा रहे हैं तो हमने यहाँ नीचे मैट्स बिछाए हैं, ठीक है, ताकि बच्चे जो हैं वो अगर गिरेंगे या उनके घुटने हैं या हाथ हैं तो डायरेक्ट जो फ़र्श है उसको ना टकराएं, बल्कि कुछ सेफ्टी मैट्स हैं तो यहाँ पे वो छोटी छोटी एक्सरसाइजेज या एरोबिक्स कर सकते हैं। प्लेजर भी है, खुशी भी है और वो एक कोलैबोरेटिव एक्टिविटी भी है, सारे मिलके वो कर रहे हैं। लेकिन हमने जो मैट्स बिछाए हैं इससे उनके जो अज़ा हैं वो भी सेफ़ हैं, और फिर अगर वो छोटी मोटी जंपिंग भी इसके ऊपर कर लेते हैं तो उनको नुकसान नहीं पहुंच सकता। फिर एक और चीज़ आपने जहन में रखनी है कि बच्चे जो जब आप एक्टिविटी करवा रहे हों तो आप ज़्यादा तादाद में उनको बिल्कुल ना करवाएं। मतलब अगर आपका क्लास साइज़ बहुत बड़ा है तो आप उनको इस तरह की एक्टिविटीज़ नहीं करा सकते, या उनको ग्रुप्स में करवाएं और हर ग्रुप के ऊपर कोई सर्वेलेंस के लिए कोई बड़ा मैच्योर या उन्हीं का कोई साथी हो जो उनको कुछ भी गलत करने से रोके। तो अगर जैसे यहाँ पे तो थोड़े बच्चे हैं तो उस्ताद उनको आसानी से देख रहा है और उनकी जो हरकत व सकनात हैं वो उसकी नज़र में हैं और वो उनको कंट्रोल भी कर रहा है और शायद वो कुछ हिदायत भी दे रहा हो। लेकिन ऐसी सूरत में आप देखिएगा कि अगर बहुत ज़्यादा बच्चे होंगे, क्लास साइज़ बहुत बड़ा होगा, तो हम फिर उस तरह से उनको कंट्रोल नहीं कर पाएंगे।